गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं मनोरंजना शुक्ला। आज हम आपको पाठ सात भारतीय संस्कार के अभ्यास कराने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बच्चों क्वेश्चन देखिए। पहला है, भारतवर्ष कीदृशः देशः अस्ति, यानी भारतवर्ष हमारा कैसा देश है। तो भारतवर्ष एक धर्म प्रधान देशः अस्ति, यानी धर्म भारतवर्ष एक हमारा धर्म प्रधान देश है। दूसरा देखिए, अस्माकम् अभिज्ञानं कथ कथं भवति, तो अस्माकम् अभिज्ञानम् अस्माकं संस्कारं भवति। केन संस्कारेण गृहस्थजीवने प्रवेशं भवति, तो विवाह संस्कारेण गृहस्थजीवने प्रवेशं भवति। पाणिग्रहण क्रिया कस्मिन् संस्कारे क्रियते? पाणिग्रहण क्रिया विवाह संस्कारे क्रियते। शिष्यस्य प्रथम क्षौरकर्म कुत्र भवति स्म? शिष्यस्य प्रथम क्षौरकर्म गुरुगृहे एव भवति स्म। अब बच्चों हिंदी में अनुवाद करना है तो देखिए, विवाह अनेकानि कर्मकांडानि भवन्ति, विवाह में अनेक कर्मकांड होते हैं। पुरा शिष्या गुरु एव गृहे पठन्ति स्म, पहले के समय में शिष्य गुरु के घर में पढ़ते थे। भारते षोडश संस्कारः भवन्ति, भारत में सोलह संस्कार होते हैं। कन्यादान वराय क्रियते, कन्यादान वर को करते हैं। दाह संस्कारे मृत्यु अनन्तरं भवति, दाह संस्कार मृत्यु के बाद होता है। अब संधि विच्छेद देखिए बच्चों। पूर्व पूर्व स्त्रय यानी पूर्व धन पूर्वाधन अस्त्रिया, मरणोत्तर मरण धन उत्तर, वेदारंभ वेद धन आरंभ, समाविष्ट समधन अविष्ट, केशांत केश धन आंत, प्रतिधन आगच्छति प्रत्यागच्छति, गृहम धन आगत गृहमागत, चा धन इत्यादीनि चेत्यादीनि, सम समाप्ति धन भवति समाप्तिर्भवति, धर्म धन अध्यात्म धर्म अध्यात्म। अब निर्देशानुसार शब्द रूप देखिए बच्चों। संस्कार का तृतीया विभक्ति एक वचन तो संस्कारेण, ग्रंथ का सप्तमी विभक्ति बहुवचन ग्रंथेषु, अस्मिन् का सप्तमी विभक्ति एक वचन अस्मिन्, जीवन का षष्ठी विभक्ति एक वचन जीवनस्य, मातृ का षष्ठी विभक्ति एक वचन तो मातु। अब बच्चों, नीचे लिखे शब्दों का मूल शब्द, विभक्ति और वचन लिखना है। अस्माकम का अस्मत् षष्ठी विभक्ति बहुवचन, शर्वा का शर्वाही प्रथमा विभक्ति एक वचन, संस्कारेषु का संस्कार सप्तमी विभक्ति बहुवचन, अस्मिन का इदम पुल्लिंग है ये सप्तमी विभक्ति एक वचन, संस्कार का संस्कार प्रथमा विभक्ति एक वचन। अब बच्चों, नीचे लिखे प्रश्नों के हिंदी में हमें उत्तर देना है। शैशव काल में कितने संस्कार होते हैं और कौन कौन से? तो शैशव अवस्था में बच्चों हमने पढ़ा ही है छह संस्कार, जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, मुंडन और कर्णवेध। भारतवर्ष में कितने संस्कार हैं और कौन कौन से हैं? तो बच्चों, सोलह संस्कार हैं और कौन कौन से नीचे में लिखे हुए हैं। गर्भाधान, पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, मुंडन, कर्णवेदन, विद्यारंभ, उपनयन, वेदारंभ, केशांत, समावर्तन, विवाह और अंत्येष्टि। विवाह में कौन कौन से कर्मकांड होते हैं? तो बच्चों, विवाह में वाग्दानम, मंडप निर्माणम, वधुगृहे, वर पक्ष स्वागत, वर वधु परस्पर निरीक्षण, कन्यादान, अग्नि स्थापन, पानी ग्रहण और लाजा और सिंदूर दानम आदि कर्मकांड विवाह संस्कार में होते हैं। संस्कार का क्या अर्थ है? परिमार्जन और शुद्धिकरण संस्कार का अर्थ होता है। तो इस तरह से बच्चों आपको से, आपका सेवन चैप्टर कंप्लीट होता है। आप इसे लिखकर मुझे सेंड करेंगे। ये आपका होमवर्क है। धन्यवाद।